हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएंगे सूजी का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। तो इसके लिए आप नॉर्मल सूजी या बारीक वाली सूजी जो भी है आप उसके को ले सकते हैं। मेजरमेंट के लिए आप कोई कटोरी या कप सेट कर सकते हैं या जितने ज़्यादा मेंबर हैं उसके हिसाब से नाश्ते को ज़्यादा बना सकते हैं। तो यहाँ पर एक कटोरी के लगभग मैंने सूजी ले लिया है, यहाँ पे नॉर्मल सूजी है और इसे मिक्सी के जार में हमने डाल दिया है। इसी के साथ ही जितना हमने सूजी लिया है उतना ही हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। जैसे आपने एक कप सूजी ली है तो एक कप ही पानी इसमें ऐड कर दीजिएगा। और इसी के साथ ही तीन से चार चम्मच जाएगा फ्रेश दही। तो ये घर का जमाया हुआ दही है, थोड़ा सा इसमें पानी भी होता है। अगर बहुत ज़्यादा ठीक है तो आप दो, दो ही चम्मच डालिएगा। इसी के साथ ही इसमें डालना है आधा चम्मच चीनी। इससे मिठास नहीं आएगी लेकिन हमारे नाश्ते में बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो आधा चम्मच चीनी ज़रूर डालिएगा। और इसी के साथ ही हम इसमें ऐड कर देते हैं अपने टेस्ट के अनुसार नमक। तो अभी हो सकता है आपको नमक का अंदाज़ा ना मिले तो थोड़ा सा नमक ऐड करिएगा और जब हम पीस कर रेडी करें तब आप इसको एक बार चेक कर लीजिएगा। अच्छे से इसको ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल से स्मूथ इसका बैटर बनकर रेडी हुआ है। और हमारा नाश्ता फूला फूला बने इसके लिए हम डाल देंगे यहाँ पर एक चम्मच तेल। तो यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का ही यूज़ करिएगा, सरसों के तेल का यूज़ बिल्कुल भी मत करिएगा। एक बार फिर से ग्राइंड कर दिया है और ये देखिए अब परफेक्ट बैटर बनकर रेडी हो गया है हमारे नाश्ते के लिए। तो यहाँ पर जो हमने तेल डाला है ना, इससे हमारा नाश्ता फूला फूला तो बनेगा ही, सॉफ्ट भी बहुत ज़्यादा बनता है, तो ज़रूर डालिएगा। अब इस बैटर को हमें ट्रांसफ़र कर लेना है एक बड़े से बोल में। बैटर की थिकनेस आप देख सकते हैं गिराने से बिल्कुल उसे पोरिंग है और आप इसी तरीके का बैटर बनाकर रेडी करिएगा अपने नाश्ते के लिए, ठीक है ना। और जो भी हमारे मिक्सी के जार में लगा हुआ है उसे भी हम स्पैचुला की हेल्प से निकाल लेंगे, कुछ भी बैटर हम वेस्ट नहीं करेंगे। वैसे तो इतने से बैटर में तीन से चार लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, क्योंकि ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है कि यकीन मानिए आपको ना इसको ज़्यादा ही बनाना पड़ेगा। मैं तो रेसिपी शूट कर रही हूँ इसलिए मैं कम ही बनाती हूँ, कोई भी चीज़ होती है। और इसी के साथ ही इसमें ऐड कर देते हैं आधा चम्मच खड़ा जीरा और थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है, क्योंकि नमक थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने यहाँ पर इसको चेक किया, टेस्ट किया तो थोड़ा सा कम था, तो मैंने नमक को डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। अच्छे से फेंट लीजिएगा मिक्सचर को। जितना अच्छे से आप इसको फेंटेंगे उतना ही ज़्यादा ये फ्लफ़ी बनेगा। तो यहाँ पर मिक्सचर को फेंटना थोड़ा सा ज़रूरी है, जिससे कि सूजी और सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। वैसे तो हमने मिक्सी में भी चला दिया था, लेकिन क्या होता है फेंटने से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। तो इस प्रोसेस को करना बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो यहाँ पर देखिए मिक्सचर को अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब इसी में अच्छा सा फूला फूला हमारा नाश्ता बने तो वन फोर्थ स्पून, ज़्यादा नहीं, वन फोर्थ स्पून खाने वाला मीठा सोडा वो आप इसमें डाल दीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। अगर मीठा सोडा नहीं है तो आप यहाँ पे इनो का भी यूज़ कर सकते हैं।
और फिर से हमें थोड़ा सा इसे मिक्स कर लेना है। अच्छे से मतलब फेंट दीजिएगा जिससे कि सोडा और सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। बहुत ही अमेजिंग सा नाश्ता बनकर रेडी होता है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा मेरे कहने पे, बल्कि बच्चे तो इसे मतलब चट ही कर जाएंगे, इतना ज़्यादा अच्छा बनता है। और बहुत ही कम सामान में, बहुत ही कम मेहनत में। इसमें मैं सब्जियां ऐड नहीं करूंगी, अगर आप चाहें तो कटी हुई सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं, बारीक बारीक या तो कद्दूकस करके या तो बिल्कुल से बारीक चॉप करके। लेकिन मैं आज इस नाश्ते को बिना सब्जियों के बनाने वाली हूँ, बिल्कुल से सिंपल तरीके से। तो ये देखिए बैटर हमारा बिल्कुल से रेडी है। चलते हैं इसे नाश्ता बनाने की प्रोसेस में। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक केक टिन लिया है। आपके पास कोई थाली है आप वो भी ले सकते हैं, या आपके पास कोई भी प्लेट है, थोड़ा सा मतलब गहरी हो, अगल बगल से थोड़ी सी बाट निकली हो, ठीक है, इस तरीके से आप कुछ भी ले सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे तेल डाल दिया है और ब्रश से अच्छे से ग्रीस कर दिया है। ये प्रोसेस करना ज़रूरी है। और अगर आपको ऑयल नहीं लगाना है तो आप बटर पेपर भी लगा सकते हैं यहाँ पर, उसमें आपको ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इतना तो आपको पता चल ही गया होगा कि इस नाश्ते को हम लोग स्टीम करने वाले हैं, ठीक है ना। तो अगर बटर पेपर लगाते हैं तो उससे क्या होगा कि आप बहुत ही आराम से नाश्ते को निकाल सकते हैं। पूरा का पूरा बैटर एक साथ हमने केक टिन में ट्रांसफ़र कर दिया है और जो हमारे बोल में लगा है उसको भी हम निकाल लेंगे। अगर आप घर में इस नाश्ते को ट्राई करोगे ना तो छः से सात मिनट में बनकर रेडी हो जाएगा। फटाफट से बनने वाला नाश्ता है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और बल्कि आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर बैटर को तो अच्छे से हमने पोर किया है, लेकिन दो तीन बार अच्छे से इसको टैप कर दीजिएगा। अब चलते हैं इसे स्टीम करने की प्रोसेस में। तो एक गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई रखी है और इसमें डाल दिया आधा ग्लास पानी और उसके ऊपर रख दिया है एक कटोरी। आपके पास कोई स्टैंड है वो भी आप रख सकते हैं और उसी के ऊपर आपको ट्रांसफ़र कर देना है अपना केक टिन। अब ये हमारा नाश्ता फीका ना लगे इसके लिए हम यहाँ पे डाल रहे हैं चिली पाउडर। तो चिली पाउडर भी बहुत थोड़ा थोड़ा सा स्प्रिंकल कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं। आप चाहें तो चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं या तो आप यहाँ पे सफ़ेद वाला तिल भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, उससे भी हमारा नाश्ता बहुत टेस्टी लगेगा। क्योंकि हमने इसमें ज़्यादा चीज़ें ऐड नहीं की हैं, इसी के लिए हम यहाँ पर थोड़ा सा नमक भी स्प्रिंकल कर देंगे, जिससे कि ऊपर से थोड़ा सा फीका ना लगे। बस अगर नहीं स्प्रिंकल करना चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। बिल्कुल से ही कम तेल का हल्का-फुल्का सा नाश्ता है, इसे आप कभी भी ट्राई कर सकते हैं, किसी मेन ओकेज़न की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर लिड लगा देते हैं और मीडियम फ्लेम हमने कर दिया है गैस का और उसमें हमें इसे पाँच से छः मिनट कुक करना है। जब ये पकेगा ना तो ये फूल भी जाएगा थोड़ा सा। तो यहाँ पर देखिए छः मिनट हो गया है और ऊपर से जो हमारा नाश्ता है एकदम से ड्राई हो गया है। जब इसे आप टच करेंगे ना तो हाथ में आपके बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं, इससे पता चल जाएगा कि अच्छे से स्टीम हो चुका है। और नहीं तो आप नाइफ़ लीजिएगा, नाइफ़ को इस तरीके से इंसर्ट करिएगा सेंटर पर।
तो नाइफ में देखिए बिल्कुल भी गीला गीला लगकर नहीं आ रहा है हमारा मिक्सचर। इसका मतलब है कि ये बिल्कुल से परफेक्ट स्टीम होकर रेडी हो गया है। हमारा केक टिन अभी बहुत गर्म है तो संभाल कर आप इसे अलग रख लीजिएगा जिससे कि ये ठंडा हो जाए। और यहाँ पर आप नाश्ते को देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये फूला फूला है, लग रहा है ना एकदम से फूला फूला। और इसकी जो साइड्स है ना अपने आप ही इस तरीके से निकलने लगेंगी, मतलब कि ये केक टिन को आराम से छोड़ रहा है। लेकिन इसे ठंडा करके ही आपको डीमोल्ड करना है। अगर आपने इसे ठंडा नहीं किया ना और गरम-गरम में ही निकाल लिया तो ये टूट जाएगा, तो फिर आप कहेंगे कि हमने बताया नहीं आपको। इसीलिए आप इसको पहले ठंडा करिएगा, उसके बाद ही इसको डीमोल्ड करिएगा। तो पहले आप हाथ से इस तरीके से अपनी फिंगर से इसकी साइड्स को छुड़ा लीजिएगा और उसके बाद ही हम इसे प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक प्लेट लिया है और अपना नाश्ता हमें इस तरीके से इसके ऊपर ट्रांसफ़र करना है। ऊपर से दो तीन बार टैप कर दीजिएगा जिससे कि आराम से निकल आए। तो यहाँ पर देखिए हमने इसको निकाल लिया है और कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट बना है। आप देख सकते हैं इसकी सॉफ्टनेस कितना ज़्यादा ये मतलब बहुत ही ज़्यादा फूला फूला और एकदम से सॉफ्ट बनकर रेडी होता है। इवन ये अंदर से ना ऐसा लग रहा है खुल भी रहा है। तो बस इसको आप पीसेस में कट कर सकते हैं अपनी मन चाहे, जैसा भी आपको शेप चाहिए आप उस हिसाब से इसे कट कर सकते हैं। मैं इसको स्क्वायर शेप में इस तरीके से जैसे केक कट करते हैं ना बस वैसा ही कट कर रही हूँ। देखने से लग रहा है ना कुछ केक की तरह, तो बस केक की तरह ही फूला फूला और स्पंजी बनकर रेडी होता है। बहुत ही कम सामान से आपने देखा है कि कितना ज़्यादा इंस्टेंट नाश्ता है। तो इसको मैं पीसेस में इस तरीके से कट कर रही हूँ, आपका जैसा मन करता है वैसा आप इसको कट कर लीजिएगा। तो इस नाश्ते को आप ऐसे ही मतलब इंजॉय कर सकते हैं जैसा कि अभी ये बनकर रेडी हुआ है। इसकी जालियाँ आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया से इसमें जालियाँ आई हैं। बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट एकदम से फूला फूला नाश्ता बनकर रेडी होता है। तो अगर आपको ऐसे ही इंजॉय करना है बिना तेल का तो आप ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट लाना चाह रही हूँ, तो एक चम्मच तेल में हम इसे थोड़ा सा फ्राई करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए गैस पर मैंने एक पैन रखा है, इसमें डाल देंगे एक चम्मच तेल। बहुत ज़्यादा तेल की आवश्यकता नहीं है, जिससे कि हमारा जो नाश्ता होगा ना उसमें क्रिस्प अच्छा आ जाएगा। तो हमें बस एक ब्रश से पूरा का पूरा तेल अच्छे से पैन में फैला देना है। उसके बाद जो मिर्ची वाला भाग है उसे हमें नीचे की तरफ रखना है। जैसे ही हल्का सा पैन गर्म हो जाए, बहुत ज़्यादा गर्म मत करिएगा पैन को, बिल्कुल हल्का सा गर्म हो वैसे ही आप इसे इस तरीके से ट्रांसफ़र कर देना। तो जितने पीसेस आपको अभी खाने हैं उतने ही आप एक बार में फ्राई करिएगा, या तो पैन में जितनी जगह है उस हिसाब से आप इन्हें फ्राई कर सकते हैं। तो बहुत ही कम तेल की ज़रूरत होती है, लेकिन इसमें इस तरीके से ना क्रिस्प बहुत अच्छा आ जाता है। तो बस आपको थोड़ा सा इसको हल्का सा प्रेस करना है और बस आपको आधा से एक मिनट के लगभग ही सेकना है। बहुत ही अच्छा सा कलर आता है, क्रंच आ जाता है।
बस एक साइड में हमें आधा मिनट के लगभग ही सेकना है और आधा मिनट बाद आप इसे टर्न कर लीजिएगा। बस इतनी ही देर में इसमें बहुत ही अच्छा सा एक क्रंच आ जाएगा और कलर भी नाश्ते का बहुत अच्छा आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा इसमें कलर आ चुका है। तो अपने पूरे नाश्ते को इसी तरीके से टर्न कर लेंगे और दूसरी साइड भी हमें आधा मिनट के लगभग ही सेकना है, जिससे कि दोनों तरफ बढ़िया सा इसमें क्रंच आ जाएगा और ये नाश्ता खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो जो लोग ऑयल खाना बिल्कुल भी नहीं पसंद करते तो वो सिंपल जब स्टीम किया था ना, तब भी उस नाश्ते को एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा नाश्ता बनकर रेडी है। इसे हमने सर्व कर लिया है प्लेट पर और इसके साथ में सर्व कर रहे हैं टमाटो सॉस। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। कितना ज़्यादा फूला है, बिल्कुल से जालीदार ये नाश्ता बनकर रेडी होता है। उम्मीद करती हूँ आज की ये रेसिपी आप सभी को पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और फैमिली फ्रेंड्स रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसी तरह की आसान और यूनिक रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। मैं डेली अपनी वीडियो अपलोड करती हूँ, उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिलेगी तब भी जब आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे। तो आप लोग इस नाश्ते को बनाइए, एंजॉय करिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.